C.E.N. News देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबों के लिए C.E.N. News को सब्सक्राइब करें और रहें पलपल की खबर से हर पल बाखबर उतर प्रदेश के जनपद मेरट में आज श्रम कल्यान परिशत के अध्यक्ष राज्य मंत्री पंडित सुनील भराला ने मेरट के सरकेट हाउस में जन सुनवाई करते हुए श्रमी को वो सैकडो आम जन लोगों की समस्या का तत्साल निस्तारण किया साथ ही राज्य मंत्री पंडित सुनील भराला जी ने समस्त प्रदेश्व देश्वासियों को श्री कृष्ण जन मश्टमी की भी शुपकामनाय दे वही जन सुनवाई के दोरान एक तीन तलाक मुस्लिम महिला मंत्री जी के सामने रो रोकर इंसाफ की गुहार लगाने लगी महिला मेरट के थाना लिसाडी गेट अंतरगत इलाकी की रहने वाली है जिसने जन सुनवाई के द्वरान बताया कि उसके पती ने मुंबई से टेलिफोन के सरिये तलाग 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 दे दिया जिसमें पुलिस भी कोई उस कारवाई नहीं की जिसको गंभीता से लिसाडी गेट नजीर अहमत को मेरट सरकेट हाउस में तलब कर ततकाल कारवाई का आदेश दिया जिसके बाद तीन तलाग पिडिता ने मंतरी जी का अभार करते हुए ततकाल कारवाई की प्रशंसा की श्री भराला में बताया कि छुट्टी के दिन भी जनता की एमम श्रामिकों की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए आज प्रातत दस बजे से ही जनपद मेरट और आसपास चीलों के लोगों का आने का सिलसिला जारी रहा अब प्राहन तीन बजे तक सभी की समस्याओं का न लेकर के एक पीडित महिला आई थी और उसने अपने बारे में बताया कि मेरे पती ने तलाग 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 कहकर के बॉंबे से और तीन तलाग दे दिया है उसको लेकर कि मैंने लिसाडी गेट थाना में मुकदमा पंजीकर्द कराया हमारा थाने अध्धक्ष ने उस तालिस हंटे के बाद इस पर जो महिला का जो उत्पिडन है और जो रिपोर्ट लिखी गई है उस पर कारेवाई करूँगा मैंने भारत के प्रधान मंतरी को बधाई दी है भारत के प्रधान मंतरी आदर्णी नरेंद्र मोधी जी ने और भारत की ग्रह मंतरी आदर्णी अम सोधन करके जो कानून बनाया गया इसका लाब मिल रहा है मैं बहुत पढ़ा देता हूँ परदान मंत्री जी को कि इस कानून से जो पीडित महिलाती उनको रहत मिल रही है